ये बात तो सच है कि मेवाद इलाके में इमानदार लोगों की कमे नहीं है और लगातार मेवाद के लोग अगर उन्हें कुछ मिल जाता है तो वो सोसल मीडिया पर आते हैं और बताते हैं कि किसी का सामान गिर गया है अगर वो चाहिए तो मेरे पास आ सकता है वो अपना नंबर जारी करते हैं, वीडियो जारी करते हैं और सोशल मीडिया पर वाइरल कर देते हैं ऐसे में बहुत सारे लोगों का सामान गुम भी हुआ और वापस उनको मिल भी गया किसी बुजूर्ग सक्स की हंसली खो जाती है तो किसी के पैसे खो जाते हैं तो वो जादा दिन तक छुपा नहीं देता, सोशल मीडिया पर लोग अपनी इमानदारी दिखाते हैं और उन लोग का सामान वापस लोटा देते हैं अभी हम लोगों ने एक और वीडियो सोशल मीडिया पर जारी की थी जिसमें साप साप देखने को मिला कि एक रुपियो से भरा बैग मिला जिसके बाद ओटो ड्राइवर ने एक वीडियो सोशल मीडिया पर जारी किया और लोगों को बताया कि वो जो बैग है रुपियो से भरा हुआ वो मेरे पास है अगर किसी का है तो वो आएं और उस बैग को वापस लेकर चले जाएं अब ताजा मामला सामने आया है खेडा खलेल पूर से जहां से एक मिवाती लड़के ने वीडियो जारी किया है और बताया है कि उन्हें कुछ पैसे मार्कीट में ग्रेव में मिले हैं अगर किसी के वो पैसे हैं किसी के रुपे हैं तो वो आकर के उन पैसों को ले सकता है दरसल अटबर चौक पर वो पैसे उन्हें ग्रेव में मिले हैं और लड़का जो है वो खेडा खलिल पूर गाउं करेने वारा है उन्होंने वीडियो जारी कर लोगों को बताया है कि मेवाद के लोगों अगर आपके रुपे गिर गए हैं तो आप आईए और मेरे पास ये रुपे को लेकर जाएए लेकिन हाँ अन आउशिक तोर पर मुझे फोन ना करें क्योंकि मैं भी थोड़ा बिजी रहता हूँ और जिसके पैसे हैं वो ही मुझे कॉल करें क्योंकि जादतार लोग ऐसे होते हैं जो बिला वज़े फोन करते हैं और परेसान रहते हैं आईए एक नज़र डालते हैं इस वाइरल वीडियो पर जिसने बताया है कि अगर किसी के रुपे गिरे में है तो वो आकर ले सकता है सभी को नाश्कार सर मेरा नाम नरेश है और मैं गाउन खेडा खेलिपुर पैसे नहूं जिला नहूं कर रहने वाला लास्ट तारीक 76-2022 को मुझे कुछ पैसे रास्ते में मिले है और जो भी पैसे हैं जिसकी भाई के हैं मैं उन्हीं वापिस करना चाहता हूं जिसकी भाई के भी कल 76-2022 को पैसे कहीं रास्ते में गिरे हैं नुम्ब में तो वो एक बार आखे मिट से संपर्प कर लें और मेरा जो नंबर है सटर पंद्रह अठासी सोड़ा तेर तर जो मेरा एक दूसरा नंबर है निन्यादर बाण मैं सटासी जिरो एक सब्चासी कोई भी कर्पिया करके मुझे अनावशिक कॉल नागर है क्योंकि मैं अपने काम में हमेशा बिजी रहता हूं क्योंकि कोई भी अगर ऐसे ही बेवजे कोई कॉल करेगा तो उससे कोई हल ने होगा इसलिए मेरा आपसे निवेदन है जिस भी भाई के कुछ पैसे साथ शेर दोचार बाइस को नुहूं में कही रास्ते में पड़े हैं पड़े हुए मुझे मिले हैं जो जिस किसी के भी हैं तो मुझसे संबर करने हैं